C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की सामाजिक विज्ञान की पाठ्य पुस्तक सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन तीन। प्रस्तुत है इस पुस्तक का अध्याय पाँच। इसका शीर्षक है न्यायपालिका, पृष्ठ बावन। इकाई तीन। इस पृष्ठ पर एक सरकारी इमारत के सामने धरना देती हुई सीढ़ियों पर बैठी एक महिला को एक चित्र के माध्यम से दिखाया गया है। उस महिला के सामने बहुत सारी फाइलें सीढ़ियों पर बिखरी पड़ी हैं और साथ ही एक और महिला का चित्र है जिस पर फूलमाला चढ़ाई गई है। पृष्ठ तिरपन। प्यासा कौआ शिक्षकों के लिए। इन अध्यायों के ज़रिए विद्यार्थियों को न्यायपालिका से परिचित कराया जा रहा है। इस व्यवस्था के पुलिस, अदालत जैसे कुछ आयामों के बारे में बच्चे पहले से ही काफ़ी कुछ जानते होंगे। वे मीडिया के ज़रिए या अपने निजी अनुभवों के आधार पर इन संस्थाओं के बारे में जानते हैं। इस इकाई में मुख्य प्रयास ये है कि न्याय व्यवस्था की बुनियादी जानकारी और आपराधिक न्याय व्यवस्था से संबंधित उपयोगी जानकारियों को जोड़ा जाए। अध्याय पाँच में जो मुद्दे उठाए गए हैं, उन पर अगली कक्षाओं में भी बल दिया जाएगा। इन अध्यायों को पढ़ाते हुए विद्यार्थियों को इस बात का एहसास कराएँ कि संविधान के सिद्धांतों को कायम रखने में न्यायपालिका कितनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। अध्याय छह में आपराधिक न्याय व्यवस्था से जुड़े विभिन्न व्यक्तियों की भूमिका बताई गई है ताकि विद्यार्थी हर व्यक्ति की भूमिका और न्याय के विचार को समझ सकें। अध्याय पाँच शुरू करने से पहले पिछली इकाई में हुई कानून के शासन की चर्चा को दोहरा लेना अच्छा रहेगा। इसके बाद ही कानून के शासन को कायम रखने में न्यायपालिका की भूमिका पर चर्चा शुरू की जा सकती है। अध्याय पाँच में न्यायपालिका से संबंधित पाँच अलग-अलग लेकिन एक दूसरे से जुड़ी अवधारणाओं पर चर्चा की गई है। न्यायपालिका की स्वतंत्रता उसकी जिम्मेदारियों के निर्वाह के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। ये काफ़ी जटिल विचार है, लेकिन बच्चों को इसे समझना पड़ेगा। इसे बुनियादी स्तर पर ऐसी निर्णय प्रक्रियाओं के उदाहरणों से समझाया जा सकता है जिनसे विद्यार्थी परिचित हैं। इसकी संरचना को एक मामले के ज़रिए दिखाया गया है। विद्यार्थियों को इस बात के लिए प्रोत्साहित किया जाए कि वे न्यायिक प्रक्रिया की कार्य पद्धति को समझने के लिए कुछ अन्य मामलों पर भी चर्चा करें।
न्याय तक पहुँच शीर्षक इस अध्याय की अंतिम अवधारणा में जनहित याचिका यानी पीआईएल की भूमिका पर ज़ोर दिया गया है। इस हिस्से में न्याय मिलने में विलंब का भी ज़िक्र किया गया है। इस भाग की चर्चा करते हुए मौलिक अधिकारों के बारे में बच्चों की बढ़ती समझदारी का इस्तेमाल करें। अध्याय छह के ज़रिए बच्चों को आपराधिक न्याय व्यवस्था से जुड़े विभिन्न व्यक्तियों की भूमिका तथा निष्पक्ष मुकदमे की प्रक्रिया से परिचित कराया जाएगा। इस अध्याय की शुरुआत एक चित्रकथा पट्ट से होती है, जिसमें चोरी की एक घटना का वर्णन किया गया है। इस कहानी के माध्यम से पुलिस, सरकारी वकील, न्यायाधीश की भूमिका तथा निष्पक्ष मुकदमे के बारे में चर्चा की गई है। इस बात की काफ़ी संभावना है कि इन चीज़ों के बारे में विद्यार्थियों की अपनी एक राय हो। हो सकता है कि वे आपराधिक न्याय व्यवस्था के बारे में काफ़ी नकारात्मक या निराशापूर्ण राय रखते हों। शिक्षक के नाते आपकी ज़िम्मेदारी ये है कि इस अध्याय में दिए गए आदर्शों की चर्चा के ज़रिए उनकी इस निराशा को दूर करें। इसके लिए दो तरीके अपनाए जा सकते हैं। एक तो आप इस बात पर ज़ोर दे सकते हैं कि आदर्श कार्य पद्धति क्या है और भारतीय संविधान में दिए गए सिद्धांतों के साथ उनका क्या संबंध है। दूसरा तरीका यह है कि इन संस्थानों के कामकाज में सचेत और जागरूक जनता के योगदान को दोहराया जाए। पृष्ठ चौवन, अध्याय पाँच, न्यायपालिका। अखबार पर नज़र डालते ही आपको देश भर की अदालतों द्वारा किए जा रहे कामों की झलक मिलने लगती है। लेकिन क्या आप बता सकते हैं कि हमें इन अदालतों की ज़रूरत क्यों पड़ती है? जैसा कि आप इकाई दो में पढ़ चुके हैं, हमारे देश में कानून का शासन चलता है। इसका मतलब ये है कि सभी कानून सभी लोगों पर समान रूप से लागू होते हैं और जब किसी कानून का ullanghan किया जाता है तो एक निश्चित प्रक्रिया अपनाई जाती है। कानून के शासन को लागू करने के लिए हमारे पास एक न्याय व्यवस्था है। इस व्यवस्था में बहुत सारी अदालतें हैं जहाँ नागरिक न्याय के लिए जा सकते हैं। सरकार का अंग होने के नाते न्यायपालिका भी भारतीय लोकतंत्र की व्यवस्था बनाए रखने में अहम भूमिका निभाती है। ये इस भूमिका को केवल इसलिए निभा पाती है क्योंकि ये स्वतंत्र है। स्वतंत्र न्यायपालिका का क्या मतलब होता है? क्या आपके आसपास की अदालत और नई दिल्ली में स्थित सर्वोच्च न्यायालय के बीच कोई संबंध है? इस अध्याय में आपको इन सवालों के जवाब मिलेंगे।
इस पृष्ठ पर नीचे भारत के सर्वोच्च न्यायालय का चित्र दिखाया गया है। पृष्ठ पचपन। न्यायपालिका की क्या भूमिका है? अदालतें बहुत सारे मुद्दों पर फैसले सुनाती हैं। वे ये तय कर सकती हैं कि शिक्षकों को विद्यार्थियों की पिटाई नहीं करनी चाहिए। वे राज्यों के बीच नदियों के पानी के बंटवारे पर फैसला दे सकती हैं। वे किसी अपराध के लिए लोगों को सजा दे सकती हैं। न्यायपालिका के कामों को मोटे तौर पर इन भागों में बांटा जा सकता है। विवादों का निपटारा। न्यायिक व्यवस्था नागरिकों, नागरिक व सरकार, दो राज्य सरकारों और केंद्र व राज्य सरकारों के बीच पैदा होने वाले विवादों को हल करने की क्रियाविधि मुहैया कराती है। न्यायिक समीक्षा। संविधान की व्याख्या का अधिकार मुख्य रूप से न्यायपालिका के पास ही होता है। इस नाते यदि न्यायपालिका को ऐसा लगता है कि संसद द्वारा पारित किया गया कोई कानून संविधान के आधारभूत ढांचे का ullanghan करता है तो वो उस कानून को रद्द कर सकती है। इसे न्यायिक समीक्षा कहा जाता है। कानून की रक्षा और मौलिक अधिकारों का क्रियान्वयन। अगर देश के किसी भी नागरिक को ऐसा लगता है कि उसके मौलिक अधिकारों का ullanghan हुआ है तो वो सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय में जा सकता है। उदाहरण के लिए कक्षा सात की किताब में आपने हाकिम शेख के बारे में पढ़ा था जो खेतीहर थे। वे चलती हुई ट्रेन से गिरकर घायल हो गए थे। जब कई अस्पतालों ने उनका इलाज करने से इनकार कर दिया तो उनकी हालत काफ़ी खराब हो गई थी। इसी मामले की सुनवाई के बाद सर्वोच्च न्यायालय ने यह फैसला दिया था कि संविधान के अनुच्छेद 21 में प्रत्येक नागरिक को जीवन का मौलिक अधिकार दिया गया है और इसमें स्वास्थ्य का अधिकार भी शामिल है। फलस्वरूप न्यायालय ने पश्चिम बंगाल सरकार को आदेश दिया कि वो अस्पतालों की लापरवाही के कारण हाकिम शेख को जो नुकसान हुआ है, उसका मुआवजा दे। सरकार को ये आदेश भी दिया गया कि वो प्राथमिक स्वास्थ्य व्यवस्था की रूपरेखा तैयार करे और उसमें आपात स्थितियों में रोगियों के इलाज पर विशेष ध्यान दिया जाए। पश्चिम बंग खेत मजदूर समिति बनाम पश्चिम बंगाल राज्य उन्नीस सौ छियानवे।
इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे भारत के सर्वोच्च न्यायालय का चित्र दिखाया गया है। इसके नीचे लिखा है, इसकी स्थापना 26 जनवरी 1950 को की गई थी। उसी दिन हमारा देश गणतंत्र बना था। अपने पूर्ववर्ती फेडरल कोर्ट ऑफ़ इंडिया, जो 1937 से उन्नीस सौ उनचास तक था, उसकी भांति ये न्यायालय भी पहले संसद भवन के भीतर चेंबर ऑफ़ प्रिंसेस में हुआ करता था। इसे उन्नीस सौ अट्ठावन में इस इमारत में स्थानांतरित किया गया। पृष्ठ छप्पन। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर पीले रंग का एक बक्सा दिखाया गया है। सबसे ऊपर लिखा है, अपनी शिक्षिका की सहायता से इस तालिका में दिए गए खाली स्थानों को भरिए। उसके नीचे बाईं ओर शीर्षक लिखा गया है, विवाद की किस्म, और दाईं ओर शीर्षक लिखा गया है, उदाहरण। विवाद की किस्म शीर्षक के नीचे पहले कॉलम में लिखा गया है, केंद्र और राज्य के बीच विवाद। उसके ठीक सामने उदाहरण शीर्षक के नीचे रिक्त स्थान दिया गया है, इसे आप भरें। विवाद की किस्म शीर्षक के नीचे दूसरे कॉलम में लिखा गया है, दो राज्यों के बीच विवाद। इसके सामने उदाहरण शीर्षक के नीचे दूसरे कॉलम को रिक्त छोड़ा गया है, उसे भरें। विवाद की किस्म शीर्षक के नीचे तीसरे कॉलम में लिखा गया है, दो नागरिकों के बीच विवाद। उसके ठीक सामने उदाहरण शीर्षक के नीचे तीसरे कॉलम को रिक्त छोड़ा गया है, उसे भरें। विवाद की किस्म शीर्षक के नीचे चौथे कॉलम में लिखा गया है, ऐसे कानून जो संविधान का ullanghan करते हैं। उसके ठीक सामने उदाहरण शीर्षक के नीचे चौथे कॉलम को रिक्त छोड़ा गया है, कृपया उसे भरें। स्वतंत्र न्यायपालिका क्या होती है? कल्पना कीजिए कि एक ताकतवर नेता ने आपके परिवार की ज़मीन पर कब्जा कर लिया है। आप एक ऐसी व्यवस्था में रहते हैं जहाँ नेता किसी न्यायाधीश को उसके पद से हटा सकते हैं या उसका तबादला कर सकते हैं। जब आप इस मामले को अदालत में ले जाते हैं तो न्यायाधीश भी नेता की हिमायत करता दिखाई देता है। नेताओं का न्यायाधीश पर जो नियंत्रण रहता है, उसकी वजह से न्यायाधीश स्वतंत्र रूप से फैसले नहीं ले पाते। स्वतंत्रता का ये अभाव न्यायाधीश को इस बात के लिए मजबूर कर देगा कि वो हमेशा नेता के ही पक्ष में फैसला सुनाए।
हम ऐसे बहुत सारे किस्से जानते हैं जहाँ अमीर और ताकतवर लोगों ने न्यायिक प्रक्रिया को प्रभावित करने का प्रयास किया है, लेकिन भारतीय संविधान इस तरह की दखलंदाजी को स्वीकार नहीं करता। इसीलिए हमारे संविधान में न्यायपालिका को पूरी तरह से स्वतंत्र रखा गया है। इस स्वतंत्रता का एक पहलू है शक्तियों का बंटवारा। जैसा कि आपने पहले अध्याय में पढ़ा था, यह हमारे संविधान का एक बुनियादी पहलू है। इसका मतलब यह है कि विधायिका और कार्यपालिका जैसी सरकार की अन्य शाखाएँ न्यायपालिका के काम में दखल नहीं दे सकती। अदालतें सरकार के अधीन नहीं हैं, न ही वे सरकार की ओर से काम करती हैं। शक्तियों के इस बंटवारे को दुरुस्त रखने के लिए यह भी महत्वपूर्ण है कि उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय के सभी न्यायाधीशों की नियुक्ति में सरकार की अन्य शाखाओं का कोई दखल न हो। इसीलिए एक बार नियुक्त हो जाने के बाद किसी न्यायाधीश को हटाना बहुत मुश्किल होता है। इस पृष्ठ पर बाईं ओर बीच में नीले रंग के अक्षरों में आपसे एक प्रश्न पूछा गया है। लिखा है, क्या आपको ऐसा लगता है कि इस तरह की न्यायिक व्यवस्था में एक आम नागरिक भी किसी नेता के खिलाफ मुकदमा जीत सकता है? अगर नहीं तो क्यों? पृष्ठ सत्तावन। न्यायपालिका की ये स्वतंत्रता अदालतों को भारी ताकत देती है। इसके आधार पर वे विधायिका और कार्यपालिका द्वारा शक्तियों के दुरुपयोग को रोक सकती हैं। न्यायपालिका देश के नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा में भी अहम भूमिका निभाती है, क्योंकि अगर किसी को लगता है कि उसके अधिकारों का ullanghan हो रहा है तो वो अदालत में जा सकता है। भारत में अदालतों की संरचना कैसी है? हमारे देश में तीन अलग-अलग स्तर पर अदालतें होती हैं। निचले स्तर पर बहुत सारी अदालतें होती हैं। सबसे ऊपरी स्तर पर केवल एक अदालत है। जिन अदालतों से लोगों का सबसे ज्यादा ताल्लुक होता है, उन्हें अधीनस्थ न्यायालय या जिला अदालत कहा जाता है। ये अदालतें आमतौर पर जिले या तहसील के स्तर पर या किसी शहर में होती हैं। ये बहुत तरह के मामलों की सुनवाई करती हैं। प्रत्येक राज्य जिलों में बंटा होता है और हर जिले में एक जिला न्यायाधीश होता है। प्रत्येक राज्य का एक उच्च न्यायालय होता है।
ये अपने राज्य की सबसे ऊँची अदालत होती है। उच्च न्यायालयों से ऊपर सर्वोच्च न्यायालय होता है। ये देश की सबसे बड़ी अदालत है जो नई दिल्ली में स्थित है। देश के मुख्य न्यायाधीश सर्वोच्च न्यायालय के मुखिया होते हैं। सर्वोच्च न्यायालय के फैसले देश की बाकी सारी अदालतों को मान्य होते हैं। इस पृष्ठ पर नीचे पीले रंग के बक्से में एक पिरामिड दर्शाया गया है और उसके ऊपर लिखा गया है, निचली अदालत से ऊपरी अदालत तक हमारी न्यायपालिका की संरचना एक पिरामिड जैसी लगती है। ऊपर दिए गए विवरण को पढ़ने के बाद नीचे दिए गए चित्र को भरें। इस पृष्ठ पर बाईं ओर सबसे ऊपर नीले रंग के अक्षरों में आपसे एक प्रश्न पूछा गया है। दो वजह बताइए कि लोकतंत्र के लिए स्वतंत्र न्यायपालिका अनिवार्य क्यों होती है। इस पृष्ठ पर बाईं ओर बीच में एक चित्र दिखाया गया है जिसमें एक पुरुष और महिला खड़े हुए हैं और लिखा गया है peace and justice strong institutions. इसके नीचे लिखा गया है सतत विकास लक्ष्य सोलह है, शांति, न्याय और सशक्त संस्थाएँ। पृष्ठ अट्ठावन। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर मद्रास उच्च न्यायालय का चित्र दिखाया गया है। इसके साथ ही बाईं ओर लिखा गया है, उच्च न्यायालयों की स्थापना सबसे पहले अठारह में कलकत्ता, बंबई और मद्रास में की गई। ये तीनों प्रेसिडेंसी शहर थे। दिल्ली उच्च न्यायालय का गठन 1966 में हुआ। आज देश भर में 25 उच्च न्यायालय हैं। बहुत सारे राज्यों के अपने उच्च न्यायालय हैं, जबकि पंजाब और हरियाणा का एक साझा उच्च न्यायालय चंडीगढ़ में है। दूसरी तरफ़ चार पूर्वोत्तर राज्यों, असम, नागालैंड, मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश के लिए गुवाहाटी में एक ही उच्च न्यायालय रखा गया है। एक जनवरी 2019 से आंध्र प्रदेश के अमरावती और तेलंगाना के हैदराबाद में अलग-अलग उच्च न्यायालय हैं। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के नज़दीक पहुँचने के लिए कुछ उच्च न्यायालयों की राज्य के अन्य हिस्सों में खंडपीठ यानी बेंच भी हैं।
क्या विभिन्न स्तरों की ये अदालतें एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं? जी हाँ, भारत में हमारे पास एकीकृत न्यायिक व्यवस्था है। इसका मतलब यह है कि ऊपरी अदालतों के फैसले नीचे की सारी अदालतों को मानने होते हैं। इस एकीकरण को समझने के लिए Appeal की व्यवस्था को देखा जा सकता है। अगर किसी व्यक्ति को ऐसा लगता है कि निचली अदालत द्वारा दिया गया फैसला सही नहीं है तो वो उससे ऊपर की अदालत में Appeal कर सकता है। Appeal की व्यवस्था को समझने के लिए आइए एक मुकदमे पर विचार करें। ये राज्य यानी दिल्ली प्रशासन बनाम लक्ष्मण कुमार एवं अन्य का मुकदमा है जो निचली अदालत से सर्वोच्च न्यायालय तक लड़ा गया। 1980 के फरवरी महीने में लक्ष्मण कुमार ने 20 वर्षीय सुधा गोयल से विवाह किया था। वे दिल्ली में एक फ्लैट में रहते थे जहाँ लक्ष्मण के भाई और उनके परिवार भी रह रहे थे। 2 दिसंबर 1980 को सुधा की अस्पताल में मौत हो गई, वो जली हुई थी। सुधा के घरवालों ने अदालत में मुकदमा दायर किया। जब निचली अदालत के सामने यह मुकदमा आया तो चार पड़ोसियों को भी गवाह के तौर पर बुलाया गया था। पड़ोसियों ने अपने बयान में कहा कि एक दिसंबर की रात को उन्होंने सुधा की चीख सुनी थी और मामला जानने के लिए वे बलपूर्वक लक्ष्मण के घर में घुसे। वहाँ उन्होंने देखा कि सुधा की साड़ी से आग की लपटें उठ रही थीं। उन्होंने सुधा को एक बोरे और कंबल में लपेटकर आग बुझाई। सुधा ने उन्हें बताया कि उसकी सास शकुंतला ने उसके ऊपर मिट्टी का तेल डाला था और लक्ष्मण कुमार ने आग लगाई थी। इस पृष्ठ पर बाईं ओर बीच में पटना उच्च न्यायालय का चित्र दिखाया गया है। इसी पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे कर्नाटक उच्च न्यायालय का चित्र दिखाया गया है। पृष्ठ उनसठ। मुकदमे के दौरान सुधा के परिवार वालों और एक पड़ोसी ने कहा कि सुधा के ससुराल वाले उसके साथ बहुत ज़्यादा मारपीट करते थे। उनकी मांग थी कि पहले बच्चे के पैदा होने पर उन्हें एक बड़ी रकम, एक स्कूटर और एक फ्रिज दिया जाए। अपने बचाव में लक्ष्मण और उसकी माँ ने कहा कि सुधा दूध गर्म कर रही थी कि तभी उसकी साड़ी में आग लग गई। इन सभी बयानों और साक्ष्यों के आधार पर निचली अदालत ने लक्ष्मण, उसकी माँ शकुंतला और सुधा के जेठ सुभाष चंद्र को दोषी करार दिया और तीनों को मौत की सजा सुनाई।
उन्नीस सौ तिरासी के नवंबर महीने में तीनों आरोपियों ने इस फैसले के खिलाफ उच्च न्यायालय में Appeal दायर कर दी। दोनों तरफ़ के वकीलों के तर्क सुनने के बाद उच्च न्यायालय ने फैसला लिया कि सुधा की मौत एक दुर्घटना थी। वो मिट्टी के तेल से जलने वाले स्टोव से जली थी। अदालत ने लक्ष्मण, शकुंतला और सुभाष चंद्र तीनों को बरी कर दिया। शायद आपको कक्षा सात की किताब में महिला आंदोलन पर केंद्रित चित्र निबंध याद होगा। उसमें आपने पढ़ा था कि 1980 के दशक में देश भर के महिला संगठन दहेज हत्याओं के खिलाफ आवाज़ उठा रहे थे। उन्हें इस बात पर दुख था कि अदालतें इस तरह की घटनाओं में दोषियों को दंडित नहीं कर पा रही हैं। उच्च न्यायालय के उपरोक्त फैसले ने ऐसी जागरूक महिलाओं को काफ़ी परेशान कर दिया। उन्होंने कई जगह धरने प्रदर्शन किए और उच्च न्यायालय के फैसले के खिलाफ सर्वोच्च न्यायालय में एक और Appeal दायर कर दी। ये appeal Indian Federation of Women Lawyers नामक संगठन की तरफ़ से दायर की गई थी। उन्नीस में सर्वोच्च न्यायालय ने लक्ष्मण और उसकी माँ व भाई को बरी करने के फैसले के खिलाफ Appeal पर सुनवाई शुरू कर दी। वकीलों के तर्क सुनने के बाद सर्वोच्च न्यायालय ने जो फैसला दिया, वो उच्च न्यायालय के फैसले से अलग था। सर्वोच्च न्यायालय ने लक्ष्मण और उसकी माँ को तो दोषी पाया, लेकिन सुभाष चंद्र को आरोपों से बरी कर दिया, क्योंकि उसके खिलाफ पर्याप्त सबूत नहीं थे। सर्वोच्च न्यायालय ने दोनों आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई। इस पृष्ठ पर बाईं ओर ऊपर गुवाहाटी उच्च न्यायालय आइजॉल मिजोरम बेंच का चित्र दिखाया गया है। इस पृष्ठ पर बाईं ओर बीच में नीले रंग के अक्षरों से आपसे एक महत्वपूर्ण प्रश्न पूछा गया है। उपरोक्त मामले को पढ़ने के बाद दो वाक्यों में लिखिए कि Appeal की व्यवस्था के बारे में आप क्या जानते हैं। इस पृष्ठ पर दाईं ओर नीचे नामची दक्षिण सिक्किम में जिला अदालत का चित्र दिखाया गया है। इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान की गई है। लिखा गया है, अधीनस्थ अदालतों को कई अलग-अलग नामों से संबोधित किया जाता है। उन्हें ट्रायल कोर्ट या जिला न्यायालय, अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश, प्रधान न्यायिक मैजिस्ट्रेट, मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट, सिविल जज न्यायालय आदि नामों से बुलाया जाता है। पृष्ठ साठ।
विधि व्यवस्था की विभिन्न शाखाएँ कौन सी हैं? दहेज हत्या का यह मामला समाज के विरुद्ध अपराध की श्रेणी में आता है। यह आपराधिक फौजदारी कानून का ullanghan है। फौजदारी कानून के अलावा हमारी विधि व्यवस्था दीवानी कानून या सिविल लॉ से संबंधित मामलों को भी देखती है। फौजदारी और दीवानी कानून के बीच फ़र्क को समझने के लिए नीचे दी गई तालिका को देखें। इस पृष्ठ पर बीच में पीले रंग के बक्से में एक तालिका दी गई है, जिसके पहले कॉलम में सबसे ऊपर शीर्षक में लिखा गया है क्रमांक, दूसरे कॉलम में शीर्षक के लिए लिखा गया है फौजदारी कानून और तीसरा शीर्षक है दीवानी कानून। क्रमांक एक, फौजदारी कानून के नीचे लिखा गया है, ये ऐसे व्यवहार या क्रियाओं से संबंधित है जिन्हें कानून में अपराध माना गया है। उदाहरण के लिए चोरी, दहेज के लिए औरत को तंग करना, हत्या आदि। दीवानी कानून कॉलम के नीचे क्रमांक संख्या एक के सामने लिखा गया है, इसका संबंध व्यक्ति विशेष के अधिकारों के ullanghan या अवहेलना से होता है। उदाहरण के लिए ज़मीन की बिक्री, चीज़ों की खरीदारी, किराया, तलाक आदि से संबंधित विवाद। क्रमांक संख्या दो के सामने फौजदारी कानून शीर्षक के नीचे लिखा गया है, इसमें सबसे पहले आमतौर पर प्रथम सूचना रिपोर्ट प्राथमिकी यानी एफआईआर दर्ज कराई जाती है। इसके बाद पुलिस अपराध की जाँच करती है और अदालत में केस फ़ाइल करती है। क्रमांक संख्या दो के सामने दीवानी कानून शीर्षक के नीचे लिखा गया है, प्रभावित पक्ष की ओर से न्यायालय में एक याचिका दायर की जाती है। अगर मामला किराए से संबंधित है तो मकान मालिक या किराएदार मुकदमा दायर कर सकता है। क्रमांक संख्या तीन के सामने फौजदारी कानून के तहत लिखा गया है, अगर व्यक्ति दोषी पाया जाता है तो उसे जेल भेजा जा सकता है और उस पर जुर्माना भी किया जा सकता है। दीवानी कानून के नीचे लिखा गया है, अदालत राहत की व्यवस्था करती है। उदाहरण के लिए, अगर मकान मालिक और किराएदार के बीच विवाद है तो अदालत ये आदेश दे सकती है कि किराएदार मकान को खाली करे और बकाया किराया चुकाए। इस पृष्ठ पर नीचे पीले रंग के बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। फौजदारी और दीवानी कानून के बारे में आप जो समझते हैं, उसके आधार पर इस तालिका को भरें।
पहला शीर्षक है उल्लंघन का विवरण, दूसरा शीर्षक है कानून की शाखा और तीसरा शीर्षक है अपनाई जाने वाली प्रक्रिया। उल्लंघन का विवरण शीर्षक के नीचे पहले कॉलम में लिखा गया है, कुछ लड़के स्कूल जाते वक्त लड़कियों को हर रोज परेशान करते हैं। कानून की शाखा शीर्षक के नीचे कॉलम को खाली छोड़ा गया है। अपनाई जाने वाली प्रक्रिया शीर्षक के नीचे रखे गए कॉलम को भी रिक्त छोड़ा गया है। कृपया इन्हें भरें। उल्लंघन का विवरण शीर्षक के नीचे दूसरे कॉलम में लिखा गया है, एक किराएदार को मकान खाली करने के लिए मजबूर किया जा रहा है और वो मकान मालिक के खिलाफ अदालत में मुकदमा दायर कर देता है। इसके सामने कानून की शाखा शीर्षक के नीचे दिखाए गए कॉलम को खाली छोड़ा गया है और अपनाई जाने वाली प्रक्रिया शीर्षक के नीचे दिखाए गए कॉलम को भी खाली छोड़ा गया है। कृपया इन्हें भरें। पृष्ठ इकसठ। क्या हर व्यक्ति अदालत की शरण में जा सकता है? सिद्धांततः भारत के सभी नागरिक देश के न्यायालयों की शरण में जा सकते हैं। इसका अर्थ यह है कि प्रत्येक नागरिक को अदालत के माध्यम से न्याय मांगने का अधिकार है। जैसा कि आपने पीछे पढ़ा है, न्यायालय हमारे मौलिक अधिकारों की रक्षा में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अगर किसी नागरिक को ऐसा लगता है कि उसके मौलिक अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है तो वो न्याय के लिए अदालत में जा सकता है। अदालत की सेवाएँ सभी के लिए उपलब्ध हैं, लेकिन वास्तव में गरीबों के लिए अदालत में जाना काफ़ी मुश्किल साबित होता है। कानूनी प्रक्रिया में न केवल काफ़ी पैसा और कागज़ी कार्रवाई की ज़रूरत पड़ती है, बल्कि उसमें समय भी बहुत लगता है। अगर कोई गरीब आदमी पढ़ना लिखना नहीं जानता और उसका परिवार दिहाड़ी मजदूरी से चलता है तो अदालत में जाने और इंसाफ पाने की उम्मीद उसके लिए बहुत मुश्किल होती है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए 1980 के दशक में सर्वोच्च न्यायालय ने जनहित याचिका पीआईएल की व्यवस्था विकसित की थी। इस तरह सर्वोच्च न्यायालय ने न्याय तक ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की पहुँच स्थापित करने के लिए प्रयास किया है। न्यायालय ने किसी भी व्यक्ति या संस्था को ऐसे लोगों की ओर से जनहित याचिका दायर करने का अधिकार दिया है जिनके अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है। ये याचिका उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय में दायर की जा सकती है। न्यायालय ने कानूनी प्रक्रिया को बेहद सरल बना दिया है। अब सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय के नाम भेजे गए पत्र या तार यानी टेलीग्राम को भी जनहित याचिका माना जा सकता है।
शुरुआती सालों में जनहित याचिका के माध्यम से बहुत सारे मुद्दों पर लोगों को न्याय दिलाया गया था। बंधुआ मजदूरों को अमानवीय श्रम से मुक्ति दिलाने और बिहार में सजा काटने के बाद भी रिहा नहीं किए गए कैदियों को रिहा करवाने के लिए जनहित याचिका का ही इस्तेमाल किया गया था। क्या आप जानते हैं कि सरकारी और सरकारी सहायता प्राप्त स्कूलों में बच्चों को दोपहर का जो भोजन यानी मिड डे मील दिया जाता है, उसकी व्यवस्था भी एक जनहित याचिका के फलस्वरूप ही हुई थी। दाईं ओर दिए गए चित्रों को देखें और नीचे दिए गए विवरण को पढ़ें। चित्र एक में दर्शाया गया है कि वर्ष 2001 में राजस्थान और उड़ीसा में पड़े सूखे की वजह से लाखों लोगों के सामने भोजन का भारी अभाव पैदा हो गया था। चित्र दो में दर्शाया गया है कि सरकारी गोदाम अनाज से भरे पड़े हैं। बहुत सारा गेहूँ चूहों की भेंट चढ़ गया था। चित्र तीन में दर्शाया गया है, इस स्थिति को देखते हुए People's Union for Civil Liberties PUCL नामक एक संगठन ने सर्वोच्च न्यायालय में जनहित याचिका दायर की। याचिका में कहा गया था कि संविधान के अनुच्छेद 21 में दिए गए जीवन के मौलिक अधिकारों में भोजन का अधिकार भी शामिल है। राज्य की इस दलील को भी गलत साबित कर दिया गया कि उसके पास संसाधन नहीं है। इसका आधार यह था कि सरकारी गोदाम अनाज से भरे हुए थे। तब सर्वोच्च न्यायालय ने आदेश दिया कि सबको भोजन उपलब्ध कराना राज्य का दायित्व है। चित्र चार में दर्शाया गया है। लिहाजा सर्वोच्च न्यायालय ने सरकार को आदेश दिया कि वो नए रोज़गार पैदा करे, राशन की सरकारी दुकानों के ज़रिए सस्ती दर पर भोजन उपलब्ध कराए और बच्चों को स्कूल में दोपहर का भोजन दिया जाए। न्यायालय ने सरकारी योजनाओं के क्रियान्वयन के बारे में रिपोर्ट करने के लिए दो खाद्य आयुक्तों को भी नियुक्त किया। पृष्ठ बासठ। आम आदमी के लिए अदालत तक पहुँचना ही न्याय तक पहुँचना होता है। अदालतें नागरिकों के मौलिक अधिकारों की व्याख्या में एक अहम भूमिका निभाती हैं, जैसा कि आपने उपरोक्त उदाहरण में देखा है। अदालत ने ही संविधान के अनुच्छेद 21 की व्याख्या करने के बाद ये कहा था कि जीवन के अधिकार में भोजन का अधिकार भी शामिल होता है। इसीलिए अदालत ने राज्य को आदेश दिया कि वो दोपहर के भोजन की योजना यानी मिड डे मील सहित सभी लोगों को भोजन मुहैया कराने के लिए आवश्यक कदम उठाए।
लेकिन अदालत के कुछ फैसले ऐसे भी रहे हैं जिन्हें लोग आम आदमी के लिए नुकसानदेह मानते हैं। उदाहरण के लिए गरीबों के आवास अधिकार जैसे मुद्दों पर काम करने वाले कार्यकर्ताओं का मानना है कि बस्तियों, झुग्गी झोपड़ियों को बेदखल करने के बारे में अदालत द्वारा दिए गए हाल के फैसले पुराने फैसलों के विरुद्ध हैं। हाल के फैसलों में झुग्गी वासियों को शहर में घुसपैठियों की तरह देखा जा रहा है। इस पृष्ठ पे बाईं ओर ऊपर एक चित्र के माध्यम से एक गरीब महिला को सूत कातते हुए दिखाया गया है। इस पृष्ठ पर नीचे पीले रंग के बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। लिखा गया है, ओल्गा टेलिस बनाम बंबई नगर निगम के मुकदमे में न्यायालय ने एक महत्वपूर्ण फैसला दिया। इस फैसले में अदालत ने आजीविका के अधिकार को जीवन के अधिकार का हिस्सा बताया। इस फैसले के यहाँ कुछ अंश दिए गए हैं। इन्हें पढ़ने पर पता चलता है कि न्यायाधीशों ने जीवन के अधिकार को आजीविका के अधिकार से किस तरह जोड़कर देखा। अनुच्छेद 21 द्वारा दिए गए जीवन के अधिकार का दायरा बहुत व्यापक है। जीवन का मतलब केवल जैविक अस्तित्व बनाए रखने से कहीं ज़्यादा होता है। इसका मतलब केवल ये नहीं है कि कानून के द्वारा तय की गई प्रक्रिया जैसे मृत्युदंड देने और उसे लागू करने के अलावा और किसी तरीके से किसी की जान नहीं ली जा सकती। जीवन के अधिकार का ये एक आयाम है। इस अधिकार का इतना ही महत्वपूर्ण पहलू आजीविका का अधिकार भी है, क्योंकि कोई भी व्यक्ति जीने के साधनों यानी आजीविका के बिना जीवित नहीं रह सकता। किसी व्यक्ति को पटरी या झुग्गी बस्ती से उजाड़ देने पर उसके आजीविका के साधन फ़ौरन नष्ट हो जाते हैं। ये एक ऐसी बात है जिसे हर मामले में साबित करने की ज़रूरत नहीं है। प्रस्तुत मामले में आनुभविक साक्ष्यों से यह सिद्ध हो जाता है कि याचिकाकर्ता झुग्गियों और पटरियों पर रहते हैं, क्योंकि वे शहर में छोटे मोटे काम धंधों में लगे होते हैं और उनके पास रहने की कोई और जगह नहीं होती। वे अपने काम करने की जगह के आसपास किसी पटरी पर या झुग्गियों में रहने लगते हैं। इसलिए अगर उन्हें पटरी या झुग्गियों से हटा दिया जाए तो उनका रोज़गार ही खत्म हो जाएगा। इसका निष्कर्ष ये निकलता है कि याचिकाकर्ता को उजाड़ने से वे अपनी आजीविका से हाथ धो बैठेंगे और इस प्रकार जीवन से भी वंचित हो जाएँगे। स्ट्रीट वेंडर्स एक्ट यानी पथ विक्रेता जीविका संरक्षण और पथ विक्रय विनियमन अधिनियम 2014 के बारे में पता करें।
पृष्ठ तिरसठ। जबकि पहले वाले फैसले, जैसे कि उन्नीस में ओल्गा टेलिस बनाम बंबई नगर निगम के मुकदमे में दिया गया फैसला में झुग्गी वासियों की आजीविका बचाने का प्रयास किया जा रहा था। न्याय तक आम लोगों की पहुँच को प्रभावित करने वाला एक मुद्दा यह है कि मुकदमे की सुनवाई में अदालतें कई साल लगा देती हैं। इसी देरी को ध्यान में रखते हुए अक्सर यह कहा जाता है कि इंसाफ में देरी यानी इंसाफ का कत्ल। इस पृष्ठ पर बाईं ओर पीले रंग के बक्से में एक तालिका दी गई है। सबसे ऊपर लिखा गया है, भारत में न्यायाधीशों की संख्या। इसके बाद शीर्षक दिए गए हैं, क्रम, न्यायालय का नाम, स्वीकृत पद, कार्यरत और फिर रिक्त। क्रम क के सामने न्यायालय का नाम लिखा गया है, उच्चतम न्यायालय, जिसमें स्वीकृत पद हैं चौंतीस, कार्यरत पद हैं चौंतीस, रिक्त शून्य। क्रम ख के सामने लिखा गया है, उच्चतम न्यायालय में स्वीकृत पद हैं एक हज़ार उनासी, कार्यरत हैं छह सौ पचपन, रिक्त हैं चार सौ चौबीस। क्रम ग के सामने लिखा गया है, जिला और अधीनस्थ न्यायालय में स्वीकृत पद हैं बाईस हज़ार छह सौ चवालीस, कार्यरत हैं सत्रह हज़ार पाँच सौ नौ, रिक्त हैं पाँच हज़ार एक सौ पैंतीस। इसके बावजूद इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि लोकतांत्रिक भारत में न्यायपालिका ने एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। न्यायपालिका ने कार्यपालिका और विधायिका की शक्तियों पर अंकुश लगाया है और नागरिकों के अधिकारों की सुरक्षा की है। संविधान सभा के सदस्यों ने एक ऐसी न्यायपालिका का बिल्कुल सही सपना देखा था जो पूरी तरह स्वतंत्र हो। यह हमारे लोकतंत्र का एक बुनियादी पहलू है। इस पृष्ठ पर बाईं ओर ऊपर कुछ प्रदर्शनकारी महिलाओं का एक चित्र दिखाया गया है। इस चित्र के नीचे लिखा है, इस चित्र में 22 मई उन्नीस सौ सत्तासी को मारे गए हाशिमपुरा के 43 मुसलमानों के कुछ परिजन दिखाई दे रहे हैं। ये परिवार पिछले 31 साल से न्याय के लिए संघर्ष कर रहे थे। मुकदमा शुरू होने में जो इतना विलंब हुआ, उसके कारण सितंबर 2002 में सर्वोच्च न्यायालय ने यह मामला उत्तर प्रदेश से दिल्ली स्थानांतरित कर दिया था। इसमें प्रोविंशियल आर्म्ड कांस्टेबुलरी यानी पीएसी के 19 लोगों पर हत्या और अन्य आपराधिक मामलों के आरोप में मुकदमे चलाए गए थे।
इस मुकदमे में 2007 तक केवल तीन गवाहों के बयान दर्ज किए गए थे। अंत में 31 अक्टूबर 2018 को दिल्ली उच्च न्यायालय ने आरोपियों को दोषी ठहराया। 24 मई 2007 को प्रेस क्लब लखनऊ में यह फ़ोटो लिया गया था। इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे नीले रंग के अक्षरों में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। लिखा गया है, न्यायाधीशों की कमी से मुकदमा करने वालों को न्याय मिलने में होने वाले प्रभाव की चर्चा करें। पृष्ठ चौसठ। अभ्यास। एक, आप पढ़ चुके हैं कि कानून को कायम रखना और मौलिक अधिकारों को लागू करना न्यायपालिका का एक मुख्य काम होता है। आपकी राय में इस महत्वपूर्ण काम को करने के लिए न्यायपालिका का स्वतंत्र होना क्यों ज़रूरी है? दो, अध्याय एक में मौलिक अधिकारों की सूची दी गई है, उसे फिर पढ़ें। आपको ऐसा क्यों लगता है कि संवैधानिक उपचार का अधिकार न्यायिक समीक्षा के विचार से जुड़ा हुआ है? तीन, नीचे तीनों स्तर के न्यायालय को दर्शाया गया है। प्रत्येक के सामने लिखिए कि उस न्यायालय ने सुधा गोयल के मामले में क्या फैसला दिया था। अपने जवाब को कक्षा के अन्य विद्यार्थियों द्वारा दिए गए जवाबों के साथ मिलाकर देखें। सबसे ऊपर लिखा गया है सर्वोच्च न्यायालय, बीच में उच्च न्यायालय और सबसे नीचे निचली अदालत। चार, सुधा गोयल मामले को ध्यान में रखते हुए नीचे दिए गए बयानों को पढ़िए। जो वक्तव्य सही हैं, उन पर सही का निशान लगाइए और जो गलत हैं, उनको ठीक कीजिए। क, आरोपी इस मामले को उच्च न्यायालय लेकर गए क्योंकि वे निचली अदालत के फैसले से सहमत नहीं थे। ख, वे सर्वोच्च न्यायालय के फैसले के खिलाफ उच्च न्यायालय में चले गए। ग, अगर आरोपी सर्वोच्च न्यायालय के फैसले से संतुष्ट नहीं हैं तो दोबारा निचली अदालत में जा सकते हैं। पाँच, आपको ऐसा क्यों लगता है कि 1980 के दशक में शुरू की गई जनहित याचिका की व्यवस्था सबको इंसाफ दिलाने के लिहाज से एक महत्वपूर्ण कदम थी? छह, ओल्गा टेलिस बनाम बंबई नगर निगम मुकदमे में दिए गए फैसले के अंशों को दोबारा पढ़िए। इस फैसले में कहा गया है कि आजीविका का अधिकार जीवन के अधिकार का हिस्सा है। अपने शब्दों में लिखिए कि इस बयान से जजों का क्या मतलब है। सात, इंसाफ में देरी यानी इंसाफ का कत्ल, इस विषय पर एक कहानी बनाइए। आठ, अगले पन्ने पर शब्द संकलन में दिए गए प्रत्येक शब्द से वाक्य बनाइए। पृष्ठ पैंसठ।
इस पृष्ठ पर बाईं ओर ऊपर नौ नंबर क्रमांक के सामने लिखा है यह पोस्टर भोजन अधिकार अभियान द्वारा बनाया गया है। इसके नीचे एक पोस्टर दिखाया गया है, जिसका शीर्षक है, भूख से मौत, जिम्मेदार कौन? और इस कैंपेन को चलाने वाले संगठन का नाम सबसे नीचे लिखा गया है, राइट टू फ़ूड कैंपेन। इस पृष्ठ पर बाईं ओर सबसे ऊपर लिखा गया है, इस पोस्टर को पढ़कर भोजन के अधिकार के बारे में सरकार के दायित्वों की सूची बनाइए। इस पोस्टर में कहा गया है कि भूखे पेट भरे गोदाम नहीं चलेगा नहीं चलेगा। इस वक्तव्य को पृष्ठ इकसठ पर भोजन के अधिकार के बारे में दिए गए चित्र निबंध से मिलाकर देखिए। इस पृष्ठ पर बाईं ओर बीच में भोजन करते हुए कुछ बच्चों का एक चित्र दिखाया गया है और शीर्षक के रूप में अंग्रेज़ी में लिखा गया है, ज़ीरो हंगर। इस चित्र के नीचे लिखा गया है, सतत विकास, लक्ष्य दो, भुखमरी समाप्त करना। शब्द संकलन, बरी करना। जब अदालत किसी व्यक्ति को उन आरोपों से मुक्त कर देती है जिनके आधार पर उसके खिलाफ मुकदमा चलाया गया था तो उसे बरी करना कहा जाता है। Appeal करना, निचली अदालत के फैसले के विरुद्ध जब कोई पक्ष उस पर पुनर्विचार के लिए ऊपरी न्यायालय में जाता है तो इसे Appeal करना कहा जाता है। मुआवजा, किसी नुकसान या क्षति की भरपाई के लिए दिए जाने वाले पैसे को मुआवजा कहा जाता है। बेदखली, अभी लोग जिस ज़मीन या मकानों में रह रहे हैं, यदि उन्हें वहाँ से हटा दिया जाता है तो इसे बेदखली कहा जाएगा। ullanghan, किसी कानून को तोड़ने या मौलिक अधिकारों के हनन की क्रिया को ullanghan कहा गया है। इसी के साथ इस पुस्तक का अध्याय यहाँ समाप्त हुआ। वाचन बाबला कोछड़।
तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, निर्माण सहयोग तनु गुप्ता, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.